हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल ज्ञान में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं कैसे Airtel में से जियो में आप एमएनपी कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले हमें Jio post plus application open करना है। तो चलिए हम एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। तो एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको यहाँ आपका रजिस्टर आईडी नंबर और पासवर्ड डालना है, उसके बाद ही आप लॉगिन कर सकते हो। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, तो ये एप्लीकेशन में वही लोग लॉगिन कर सकते हैं जो ऑफिशियली जियो में रजिस्टर्ड है, यानी कि डिस्ट्रीब्यूटर द्वारा आपका रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है। उसके बाद ही आप Jio post plus application use कर सकते हो। तो चलिए लॉगिन कर लेते हैं। तो लॉगिन करने के बाद आपको इसमें थ्री लाइंस दिखाई देगी कॉर्नर में, उस पर क्लिक करना है। तो चलिए हम पहले लॉगिन कर लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हो लॉगिन हो चुका है। तो ऊपर आपको तीन लाइंस दिखाई दे रही है, उस पर क्लिक करना है। सबसे पहला ऑप्शन है जियो डिजिटल केवाईसी, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको मोबिलिटी सिलेक्ट करना है। तो जैसे आप मोबिलिटी सिलेक्ट करोगे, यहाँ आधार का क्यूआर कोड स्कैन करने का ऑप्शन आता है। तो आपको एक बात का याद रखना है कि ये एप्लीकेशन वही लोग यूज़ कर सकते हैं जो जियो में रजिस्टर है, वरना ये एप्लीकेशन में आप ना ही लॉगिन कर सकते हो और ना ही आप एमएनपी या कोई भी डिवाइस का बैलेंस कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ऑफिशियली रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। तो चलिए, तो यहाँ आपने देख सकते हो हमने ऑफिशियली लॉगिन कर चुका है। तो लॉगिन करने के बाद तो हमें Aadhaar card QR code scan करना है। तो चलिए हम आधार card QR code scan कर लेते हैं। तो ये आधार कार्ड है, उसका क्यूआर कोड स्कैन कर लेते हैं। तो ये क्यूआर कोड स्कैन हो चुका है। अभी नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आधार का फ्रंट कॉपी यानी कि फ्रंट पेज का हमें फ़ोटो लेना है। तो चलिए हम फ़ोटो लेते हैं। ध्यान रखिए जब भी आप फ़ोटो लो उसका बैकग्राउंड हमेशा वाइट होना चाहिए। तो यहाँ सिलेक्ट यूज़ this photo, अगर आपका फ़ोटो क्लियर नहीं होगा तो ये कैंसिल हो जाएगा, फिर से ट्राई करना है फ़ोटो का। तो चलिए हम फिर से अभी हम पीछे वाला व्यू लेते हैं फ़ोटोज़। तो चलिए अभी आधार कार्ड का पीछे का फ़ोटो लेना है। तो यहाँ आधार कार्ड का पीछे का फ़ोटो लेते हैं। तो चलिए अभी वेरीफाई हो रहा है। जैसे ही वेरीफाई होगा ये आपको एक इमेज दिखाएगा, यूज़ दिस फ़ोटो, वो ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। जैसे आप सिलेक्ट करोगे उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। करने के बाद आपको कस्टमर का फ़ोटो लेना है, यानी कि जिस कस्टमर का एमएनपी करना है उसका, यानी कि जिसका आधार कार्ड आपने यूज़ किया है उसका फ़ोटो लेना है। ध्यान रखिए कि फ़ोटो जब भी लो तब उसका बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए। तो यहाँ आप देख सकते हो जब तक ये ग्रीन नहीं होता तब तक आप फ़ोटो नहीं ले सकते। अभी ग्रीन है तो फ़ोटो हम कैप्चर कर सकते हैं। तो चलिए फ़ोटो कैप्चर किया है हमने।
तो अभी ये ओके करना है, उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद अभी एजेंट का फ़ोटो यानी कि जो रजिस्टर्ड होगा जियो में उसका फ़ोटो चाहिए। तो चलिए इसके लिए भी आपको बैकग्राउंड वाइट चाहिए, ये याद रखिएगा। तो जब तक आपका ये सिग्नल ग्रीन ना हो तब तक आप फ़ोटो नहीं खींच सकते हो। तो अभी ग्रीन होने के बाद आप खींच सकते हो। तो अभी नेक्स्ट करना है। तो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ आप कुछ मेनू खुलेगा। तो इस मेनू में आपको आधार कार्ड जो डाला था उसके क्यूआर कोड के आधार पे आपको यहाँ सभी डिटेल्स कस्टमर की आ जाएगी। लेकिन यहाँ आपको एक अल्टरनेट नंबर यानी कि दूसरा अगर कोई सिम यूज़ कर रहा है कस्टमर तो वो नंबर आपको डालना है क्योंकि ओटीपी चाहिए इसीलिए। तो वो ओटीपी वो आपका जो दूसरा नंबर कस्टमर का होगा उस पर जाएगा। तो इसके लिए नंबर डालते हैं। नंबर डालने के बाद यहाँ आपको प्रीपेड सिलेक्ट करना है। तो प्रीपेड सिलेक्ट करने के बाद आपको ध्यान रखना है ये आप प्राइम मेंबरशिप के लिए करना है प्लस एमएनपी के लिए करना है। तो चलिए प्लान पहले सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ एमएनपी का प्लान सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ 199 प्लस 99 का प्लान यूज़ कर रहा हूँ। तो इसका मतलब है 199 में आपको डेढ़ जी बी पर डे अट्ठाईस दिन तक मिलेगा और 99 आप जो एक साल की मेंबरशिप का देते हो वो आपको 99 पे करना है फर्स्ट टाइम। उसके बाद एक साल तक आपको ये मेंबरशिप का प्लान में कोई चेंज नहीं होगा। यानी कि 99 पे करने के बाद आपको जियो की एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हो, जो आपको जियो सिनेमा, जियो टीवी वगैरह वगैरह एप्लीकेशन दिए गए हैं वो यूज़ कर सकते हो। तो चलिए यहाँ एमएनपी वाला प्लान सिलेक्ट कर लेते हैं, 199 प्लस 99 वाला। तो चलिए सिलेक्ट करने के बाद यहाँ reference number reference number number डालना है one two three four five six. ये एक रेफरेंस नंबर है जो हमें दिया जाता है एजेंट को। उसके बाद ओके करना है। तो जैसे आप ओके करोगे आपको फिर से नेक्स्ट क्यूआर कोड यानी कि जो आपको जियो की वजह से एजेंट को एक कार्ड दिया जाता है एमएनपी के लिए, उसका क्यूआर कोड स्कैन करना है। जैसे क्यूआर कोड स्कैन करोगे अभी आपको डिटेल डालनी है। तो यानी कि तो जो एमएनपी करना है वो नंबर डालना है। तो चलिए हम पहले जिस एमएनपी का यानी कि जिस नंबर को जियो में आना है उसका नंबर डालना है। तो चलिए हम नंबर डाल लेते हैं। उसके बाद यूपीसी कोड, तो ये यूपीसी कोड आपको वन नाइन डबल ज़ीरो पे मैसेज करने के बाद मिलता है। यानी कि आपको कैपिटल में पॉट लिखना है। पॉट लिखने के बाद स्पेस लिख जिस नंबर का आपको एमएनपी करना है वो एमएनपी का नंबर लिख के आपको वन नाइन डबल ज़ीरो पे सेंड कर ले देना है। जैसे आप सेंड कर दोगे वहाँ आपको एक कोड दिया जाएगा और वो कोड किस डेट यानी कि किस दिन आपने भेजा वो ऐड करना है इसमें। तो अभी हम डेट ऐड कर लेते हैं।
तो डेट ऐड करने के बाद आपको फिर से सिलेक्ट प्रोफाइल, यहाँ आपको सिलेक्ट प्रोवाइडर यानी कि कौन सा आपका अभी रेगुलर जो प्रोवाइडर यूज़ करते हो वो, तो Airtel है तो Airtel हमने सिलेक्ट किया है। तो इसके बाद आपको यहाँ एमएनपी का ऑप्शन ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट में यहाँ आपको कंफर्म करना है कि आपके पास जियो का दूसरा नंबर है या फिर किसी और सर्विस प्रोवाइडर का आप नंबर यूज़ करते हो तो वो आपको यहाँ मेंशन करना है। तो यहाँ दूसरा जियो का जियो का नंबर है तो उसमें हमने ऐड करके लिख लिया है। यहाँ आप देख सकते हो पूरी की पूरी डिटेल नेक्स्ट किया जैसे ही तो यहाँ पूरी की पूरी डिटेल आती थी। उसके बाद लास्ट में आपको प्रोसीड करना है टिक मार्क करके कि यानी कि आपकी जो डिटेल आपने ऐड हुई है वो सही है या नहीं है वो चेक करना है। तो चेक करने के बाद लास्ट में आपको प्रोसीड के लिए क्लिक करना है। तो प्रोसीड करने के बाद ही आपकी एप्लीकेशन प्रोसेस हो जाएगी। तो चलिए हम नेक्स्ट कर लेते हैं। तो प्रोसीड करने के बाद यहाँ कस्टमर जो ओटीपी, तो जो आपने अल्टरनेट नंबर डाला था उस पर एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी आपको इसमें डालना है। कस्टमर के दूसरे नंबर पे जो गया है वो ओटीपी डालना है। उसके बाद ओके करना है। अब एजेंट ओटीपी यानी कि जो जियो में ऑफिशियली रजिस्टर्ड है उसका ओटीपी चाहिए, वो ओटीपी डालने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के नेक्स्ट करने के बाद यहाँ आपको आईसीसीआईडी कोड डालना है। तो यो ये कोड आपको जो जियो का एमएनपी के लिए आपको कार्ड दिया जाता है उसके पीछे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ लास्ट वाले जो डिजिट, दो डिजिट है उसको छोड़ के आपको पाँच डिजिट ऐड करने हैं, यानी कि 98 यहाँ लिखा है तो वो 98 आपको ऐड नहीं करना है, लेकिन वो दो डिजिट छोड़ के आपको आईसीसीआईडी कोड ऐड करना है। तो चलिए हम वो कोड ऐड कर लेते हैं। तो जैसे आप ऐड करोगे यहाँ ओटीपी सक्सेसफुली हो जाएगा। तो यहाँ पूरी की पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। तो इस तरह आप Airtel में से जियो में एमएनपी कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा।